दिल्ली की जन्ता ने 2013 में पहली बार अर्विन केज्रिवाल जी को अपना मुख्यमंत्री बनाया 2015 में दुबारा 70 में से 67 सीटे देके केज्रिवाल जी को मुख्यमंत्री चुना गया 2020 में तीसरी बार 70 में से 62 सीटे देके दिल्ली वालों ने अर्विन जी को अपना मुख्यमंत्री चुना कहा जा सकता है देश के सबसे प्रसेद्र मुख्यमंत्रियों के अंदर कोई भी पूल हो कोई भी न्यूज चैनल कराता हो हमेशा अर्विन केज्रिवाल जी का नाम उसमें शुमार होता रहा है भारतिय जन्ता पार्टी ने अपने पूरे केंद्री नितित्व के साथ तीनों चुनाओं के अंदर पूरा जोर लगाया मगर दिल्ली के अंदर उनकी करारी हार भी भारतिय जन्ता पार्टी निल्ली वालों से बदला लेना चाहते हैं केंद्र सरकार दिल्ली वालों से बदला लेना चाहते हैं अर्विंद केज्रिवाल की सरकार दिली में मुफ्त बिजली, मुफ्त पानी, मुफ्त विश्वस्तरिये शिक्षा विवस्था, वर्ल्ड क्लास, स्कूल्स, अस्पतार, मौला क्लिनिक, मुझे लगता है पूरे देश में शायद एक ऐसी जगे दिली है, जहां पे डॉक्टर का उच्चार मुफ्त, दवाई मुफ्त, टेस्ट मुफ्त, सारा इलाज मुफ्त, महिलाओं की बस्यात्रा मुफ्त, बुजर्बो की तीर्थ्यात्रा मुफ्त, और हर तरीके की सुविधायें, दिल्ली के अंदर, दिल्ली की जनता को मानने मुख्य मंत्री अर्विंद के जिवाल जी दे रहे हैं, इससे भी के अंदर सरकार को बहुत कस्ट है, कि अब किसी राज्ये में केंदर सरकार और इनके मंत्री जाते हैं तो लोग कहते हमें अर्विंद के जिवाज जैसी सरकार चाहिए अब किसी तरीके से केंदर सरकार अपनी जब सारे हत्खंडे इनके चुनाओं में फेल हो गए तो यह चाहती कि किसी तरीके से दिली के ऊपर एक गैर कानूनी कबजा किया जाए एजी साव के माध्यम से और उस गैर कानूनी कबजे का तरीका है यह काला अध्यादेश देश की सबसे बड़ी आदालत के पांच जजों के समविधानिक पीठ ने फैसला लिया है यह ऐसा नहीं कि अर्विन केजरिवाल ने कहा है समविधानिक पीठ का फैसला है कि सारे आठ साल से जो आम आदमी पार्टी कहती थी अर्विन केज्रिवाल जी कहते थे कि ये सारे अधिकार दिल्ली की चुनी हुई सरकार के हैं वो सही कहते थे केंद्र सरकार जूट कहती थी भारती जनता पार्टी जूट कह रही थी दिल्ली वालों को ये अधिकार हमेशा से सम्विधान में अर्विन केज्रिवाल को मिले थे दिली की चुनी हुई सरकार और उनके मुख्यमंत्री को मिले थे केंदर ने उनके उपर जबरदस्ती कबजा किया हुआ था बात हमने नहीं कहीं ये बात देश की सर्मिधानिक पीठ नहीं कहीं और जिस दिन सुप्रीम कोट छुटी पे गया उसी दिन रात को ये काला अध्यादेश लाके दिल्ली वालों से और एर्विन केजरिवायल जी से और आम आदमी पार्टी से बदला लिया गया इसको लेकि मेरे साथ और्गनाइजेशन के सातों उपाद्यक्ष पेटे हैं मेरे विधायक साती हैं और आप लोग भी जन्ता के बीच में जाते होंगे मैं ये कह सकता हूं और मैं बहुत जिम्विदारी से इस बात को कह रहा हूँ जो भारतिय जन्ता पार्टी के कटर से कटर समर्थक भी हैं दिल्ली के अंदर और आपस में बैटके रैशनल बात कर लेते हैं आपस में अगर बैटे हैं तो बात इमानदारी से भी कर लेते हैं वो ये बात कह रहे हैं कि बाकी सब तो ठीक है मगर ये के अंदर सरकार में ठी परिकिनि के ये तो दो कार यह तो दिलीवालों के साथ दोगा है ये भारते ज़्यत्ताअपार्ट recording के अच्षे से अच्छ समर्थ कादली मुन रहे हैं और दिल्ली के अंदर ये narrative गरीब से लेकर middle class तक middle class से लेकर youth तक youth से लेकर बच्चों तक हर आदमी ये कह रहा है कि ये अध्यादेश काला अध्यादेश है उसका हर तरीके से विरोध किया जाना चाहिए दिल्ली वायों के साथ मिलके आम आदनी पार्टी इस विरोध को जनता के साथ मिलके एक तैय कारेकरम के अनुसार शुरू करने जा रही है तीन जुलाई को माननीय मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी उनके साथ सभी कैविनेट के मंत्रीगण सभी सम्मानित विधायगण इसी आईटियो के पार्टी के नेशनल आफिस में इस अध्यादेश की प्रतियों को जलाएंगे तीन जुलाई को पांच जुलाई को सभी सत्तर दिल्ली की विधान सभाओं में इन अध्यादेशों को जलाने का कारिक्रम किया जाएगा और उसके बाद छे जुलाई से तेरा जुलाई तक दिल्ली के कौने कौने में दिल्ली के हर महले में हर गली में हर नुकड़ पर हर चुराहे पर इस काले अध्यादेश की प्रतियों को जलाये जाएगा मेरे साथ मेरे ओर्गनाजिशन के सभी वाइस प्रेसेड़ेंट्स भी हैं और ये लोग हमारी वो ताकत हैं ओर्गनाजिशन की जो ये सुनिश्चित करेंगे कि हर मंदल पर दिली के हर मंदल पर इस अध्यादेश की प्रतियों को जलाए जाए आपका कोई प्रस्ट नहीं है तो आप पूछ सकते हैं कि दिखिए वो जो हमारे राज्य सभा के लोग सभा के क्योंकि राज्य सभा में इन बात है हमारे राज्य सभा के जो नेता हैं वो लोग अन्य पाटी के नेताओं से मिलके के इसकी स्ट्राटीजी बनाएंगे बट इस तरीके की फ्लोर स्ट्राटीजी काफी सेंसेटिव होती हैं समय आने पर आप लोग को उसके बारे में बताए जाएगा तो देखेंगे जब सत्राइगा हम तो देखी रहे हैं तो दिल्ली के लोग अपनी भावना वेफ्ट करना चाहते हैं राजनीती के अंदर और लोग तंदर के अंदर संकृतों का बड़ा महत होता है आपने काली पट्टी बान ली आपने संकेट दिया कि आप दिरोध में हैं आपने इस अध्यादेश की प्रतियां जलाई और दिल्ली के कौने कौने में जब ये प्रतियां जलेंगी तो इस संकेट जाएगा कि दिल्ली के लोग इस काले अध्यादेश से कुश्ट नहीं है